पॉइंटर जीएस की तरफ से नमस्कार दोस्तों। आज हिंदी व्याकरण का छठवां चैप्टर है, चैप्टर नंबर सिक्स वाच्य। आज हम शुरू करेंगे वाइस। आइए देखते हैं, परिभाषा समझते हैं, कॉन्सेप्ट और ट्रिक हम दोनों बताएंगे। ट्रिक दोस्तों बहुत ज़बरदस्त है, आप देखिएगा, पहले कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए बढ़िया से। परिभाषा, क्रिया का वह रूपांतर जिससे यह जाना जाए कि वाक्य में क्रिया द्वारा संपादित विधान का विषय कर्ता, कर्म या भाव है, उसे वाच्य कहते हैं। वाच्य का शाब्दिक अर्थ होता है बोलने योग्य या बोलने का विषय। व्याकरण की दृष्टि से क्रिया के विधान को वाच्य कहते हैं। दोस्तों एक लाइन में समझ लीजिए परिभाषा कि वाच्य क्रिया का वह परिवर्तन है जिसके द्वारा इस बात का बोध होता है कि वाक्य के अंदर अंतर्गत कर्ता, कर्म अथवा भाव में किसकी प्रधानता है। ये इस परिभाषा से आप समझ रहे होंगे कि इसमें किसकी प्रधानता है, या कर्ता की भी प्रधानता हो सकती है, कर्म की भी, भाव की भी। जैसे राम ने रावण को मारा, इसमें कर्ता की प्रधानता है। रावण राम के द्वारा मारा गया, तो यहाँ आप, आप देखेंगे कर्म की प्रधानता है। बच्चे से चला नहीं जाता, यहाँ भाव का की प्रधानता है। दोस्तों वाच्य के तीन भेद हैं, आइए देखते हैं कौन-कौन और ट्रिक भी समझेंगे। कृतवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। अब आगे देखते हैं कृतवाच्य की परिभाषा क्या है। क्रिया का वह रूप जिससे यह जाना जाए कि वाक्य क्या उद्देश्य करता है, उसे कृतवाच्य कहते हैं। मतलब साफ शब्दों में आप समझिए कि इसमें कर्ता की प्रधानता होनी चाहिए, अर्थात इसमें क्रिया के व्यापार का मुख्य विषय कर्ता होता है। कृतवाच्य अकर्मक और सकर्मक दोनों प्रकार की क्रियाओं में होता है। जैसे सीता हंसती है, पक्षी उड़ता है आदि। तो आप एक बात समझेंगे कि इसमें ट्रिक सकर्मक और अकर्मक दोनों क्रियाओं से मिलकर ये बना होता है। अगर इसमें प्रयोग होता है तो आप इसमें कैसे पहचानेंगे कि ये कृतवाच्य है। एक तो आप देखेंगे सीता हंसती है, तो इसमें कर्ता की प्रधानता है, क्योंकि कौन हंस रहा है, सीता। तो अब आप ध्यान दीजिएगा, पक्षी उड़ता है, कौन उड़ रहा है, पक्षी। तो आप ये ट्रिक ध्यान रखिएगा, इसमें कृतवाच्य में कौन शब्द लगा के आप पता पाएंगे कि कर्ता की प्रधानता है कि नहीं। जैसे सीता हंसती है, कौन हंस रहा है? सीता हंस रही है। पक्षी उड़ता है, कौन उड़ता है? पक्षी उड़ता है। तो ट्रिक क्या है कृतवाच्य पहचानने की? कौन शब्द लगा के आप कृतवाच्य पहचान सकते हैं। आइए दोस्तों आगे देखते हैं। अब हम आगे क्रमवाच्य देखेंगे। क्रिया की जिस रूप से यह जाना जाता है कि वाक्य का उद्देश्य कर्ता न होकर क्रिया का क्रम है, उसे कर्मवाच्य कहते हैं। यहाँ पर क्रिया का मुख्य संबंध कर्म से होता है। जैसे पतंग उड़ाई जा रही है, इसमें क्रिया का संबंध वाक्य का उद्देश्य व प्रधानता पतंग से है, पतंग से है, ना कि पतंग उड़ाने वाले से है। पतंग उड़ाने वाला कर्ता है और पतंग कर्म है, इसलिए कर्म प्रधान वाक्य होने के कारण यह क्रमवाच्य है। हमको यहाँ नहीं पता है कि पतंग कौन उड़ा रहा है, पतंग उड़ाई जा रही है, ये नहीं पता कौन उड़ा रहा है, तो बस यहाँ पतंग से इसकी प्रधानता नजर आ रही है। और क्रमवाच्य जो होता है सकर्मक क्रिया के द्वारा बना होता है, ये याद रखिएगा, क्रमवाच्य सकर्मक क्रिया के द्वारा बना होता है। और इसकी ट्रिक जानिए दोस्तों, जैसे यहाँ पतंग से इसकी प्रधानता है तो आप से लगाइए और के द्वारा लगाइए, से या के द्वारा जब लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किसकी प्रधानता है। जैसे आप समझ लीजिए पुरुष के अनुसार, पुरुष के अनुसार, तो पुरुष के अनुसार के लगा, तो ये जैसे बालक से गेंद खेला जाता है, तो अब यहाँ देखिए से लग रहा है, बालक से गेंद खेला जाता है, तो मतलब यहाँ आप समझ लीजिए एक लाइन में, जब क्रिया का फल कर्ता पर ना पड़कर कर्म पर लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार पड़ता है, तो आप ये जानिए कि ये कर्मवाच्य है। जैसे कोई है कि कोई शब्द है कि मैंने रोटी खाई, इसमें आप कर्म के तहत इसमें आपको लगेगा कि मैंने रोटी खाई, तो कर्म आप इसमें देख लीजिए कि किसके द्वारा, के द्वारा ये शब्द मिल जाएंगे आपको। तो ये ट्रिक इस पर आप लगा के चेक कर सकते हैं कि कर्मवाच्य है कि कृतवाच्य है कि भाववाच्य है। अब दोस्तों आगे देखते हैं।
अब देखते हैं हम भाववाच्य। क्रिया के जिस रूपांतर से वाक्य का उद्देश्य या क्रिया का संबंध भाव से होता है उसे भाववाच्य कहते हैं। भाववाच्य में अधिकतर अकर्मक क्रिया का प्रयोग होता है। भाववाच्य की क्रिया हमेशा अन्य पुरुष, पुल्लिंग और एक वचन में रहती है। इसमें प्रायः आसक्तता प्रकट करने के लिए ही क्रिया प्रयुक्त होती है। आसक्तता का मतलब समझिएगा, जिसमें आपकी कोई शक्ति नहीं लगती है, आपके द्वारा कोई कार्य नहीं हो पा रहा है, आपकी ऊर्जा उसमें नहीं लग पा रही है, मतलब नकारात्मकता आ जाए तो वही भाववाचक शब्द रहेगा। तो आप ये देखेंगे कि इसमें नकारात्मकता होनी चाहिए। जैसे आप कोई एग्जाम्पल ले लीजिए, मुझसे टहला भी नहीं जाता, मुझसे टहला भी नहीं जाता, राम, राम से बैठा भी नहीं जाता। आप देखिए, मैं टहलना तो चाहता हूँ लेकिन टहल नहीं पाता हूँ, तो इसमें नकारात्मकता है, आपकी ऊर्जा नहीं लग पा रही है, तो नहीं शब्द का प्रयोग हो रहा है। राम से बैठा भी नहीं जाता, तो इसमें आप खुद देखेंगे इन दोनों वाक्यों में क्रियाएं ही प्रधान हैं। मतलब आप तो वो कार्य करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। आइए आगे देखते हैं दोस्तों। अब आप देखेंगे कृतवाच्य से क्रमवाच्य बनाना, तो यहाँ आपका ट्रिक काम करेगा। जैसे पहले कृतवाच्य के कर्ता के कर्ता के साथ से या द्वारा या के द्वारा जोड़ा जाता है। और खा में है दूसरा पॉइंट, यदि कर्म के साथ कोई विभक्ति लगी हो तो उसे हटा दिया जाता है। जैसे पुत्र को, तो मतलब केवल पुत्र हो गया। क्रिया के साथ काल, पुरुष, वचन, लिंग के अनुसार जाना क्रिया के रूप में जोड़ा जाता है, जाना जोड़ा जाता है, ये याद रखिएगा। जैसे पंकज पुस्तक पढ़ता है, तो मैंने ट्रिक बताया था क्रमवाच्य में कि पंकज पुस्तक पढ़ता है तो किसके द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है, के द्वारा, पंकज के द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है। राम ने पत्र लिखा, राम के द्वारा पत्र। अब आप देखिए यहाँ आपका ट्रिक काम कर रहा है, से के द्वारा आपका ट्रिक काम कर रहा है। सीता खाना बनाती है, किसके द्वारा खाना बनाई जाती है, चेक कर लीजिए, सीता के द्वारा खाना बनाई जा, बनाया जा रहा है। आइए आगे देखते हैं। कृतवाच्य से भाववाच्य बनाना, कर्ता के साथ से या द्वारा के द्वारा जोड़ा जाता है, वही जो पिछले पॉइंट में था। क्रिया के साथ काल के अनुरूप जाना धातु के रूप में लगाए जाते हैं। अगला पॉइंट आगे देखिए।
ये लास्ट पॉइंट, भाववाच्य की क्रिया हमेशा अन्य पुरुष एक वचन पुल्लिंग में रहती है। जैसे किरण नहीं हंसती तो किरण से हंसा नहीं जाता। आपको मैंने पहले बताया नकारात्मकता है भाववाच्य में, मतलब आप ऊर्जा तो लगाना चाहते हैं लेकिन आप ऊर्जा लगा नहीं पाते हैं। बच्चा नहीं बोलता, बच्चे से बोला नहीं जाता, मतलब बच्चा बोलना तो चाह रहा है लेकिन बोला, बोल नहीं पा रहा है। राधा रात भर जागेगी, राधा से रात भर कैसे जागा जाएगा। अब हम नहीं दौड़ेंगे, अब हमसे नहीं दौड़ा जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। नमस्कार दोस्तों।